हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आइए FLAMINGO PROSE के second chapter lost LOST SPRING the stolen childhood के LONG ANSWER TYPE QUESTIONS को हम करते हैं। पिछले वीडियो में हमने short answer type questions को करवाया था। आइए इस वीडियो में LONG ANSWER TYPE QUESTIONS को बिल्कुल हिंदी व्याख्या के साथ देखते हैं। पहला प्रश्न है, who was Saheb? Who was Saheb? Saheb कौन था? Who was Saheb? साहेब कौन था? What was the plight that compelled him to wander in the streets of Delhi for rag picking? Saheb कौन था? What was plight that, क्या प्रेरणा थी, क्या मजबूरी थी जो उसे प्रेरित करती थी टू वांडर द स्ट्रीट, गलियों में घूमने के लिए, of Delhi for rag, rag picking, Delhi की गलियों में उसे कूड़ा बीनने के लिए मजबूर करती थी या भेजती थी। साहेब कौन था? उसे कौन सी बात दिल्ली की गलियों में कूड़ा बीनने के लिए बीनने के लिए प्रेरित करती थी या दिल्ली की गलियों में कूड़ा बीनने हेतु प्रेरित करती थी? तो इसका आंसर है, Saheb was belong to the family of rag pickers, was a young boy wandering in the street of Delhi which his with his friends. Saheb Saheb who belong संबंधित था, जुड़ा हुआ था, टू फैम टू द फैमिली एक परिवार से, ऑफ रैग पिकर्स कूड़ा बीनने वाले, वाज ए यंग बॉय एक छोटा बच्चा था, छोटा लड़का था, वांडरिंग घूमता था, घूमते हुए, इन द स्ट्रीट्स गलियों में, ऑफ दिल्ली दिल्ली की, विथ फ्रेंड्स अपने मित्रों के साथ। साहेब एक छोटा बच्चा था और एक कूड़ा बीनने वाले परिवार से जुड़ा हुआ था। वह गलियों में अपने मित्रों के साथ घूमा करता था। They were the squatter from Dhaka. They were the squatters, वे शरणार्थी थे, फ्रॉम आए हुए थे, फ्रॉम ढाका, ढाका से, वह शरणार्थी बनकर ढाका से, जो बांग्लादेश की राजधानी, वहाँ से आए हुए थे। आगे लिख रहे हैं, Bangladesh where the storm has destroyed their green fields and homes. Bangladesh से वे आए हुए थे, बांग्लादेश के ढाका से वे आए हुए थे, जहाँ पर वेयर द स्टॉर्म, जहाँ पर आंधी तूफान ने हैज डिस्ट्रॉयड नष्ट कर दिया था, their green fields and homes, उनके हरे भरे खेतों को और घरों को। वे बांग्लादेश ढाका से आए हुए थे, जहाँ पर तूफान ने उनके हरे भरे खेतों और घरों को नष्ट कर दिया था। दे वर सो पुअर, वे इतने गरीब थे, दैट कि they could not go to the school, वे इतने गरीब थे कि दे कुड नॉट, वे जा नहीं सके सकते थे, गो टू स्कूल, स्कूल जा, स्कूल, वे इतने गरीब थे कि वे स्कूल नहीं जा सकते थे।
देयर पेरेंट उनके माता पिता, वर थे डिपेंड निर्भर ऑन रैग पिकिंग कूड़ा बीनने के, वह उनके माता पिता कूड़ा बीनने के ऊपर निर्भर थे। ओनली फॉर देयर लिवलीहुड केवल उनके जीविका के लिए, उनके जीविका के लिए केवल, and unable to bear any expenses of fooding, उनके माता पिता उनके कूड़ा बीनने के ऊपर निर्भर थे और वे जीविका चलाने के अलावा और भोजन देने के अलावा कोई और खर्च नहीं उठा सकते थे। ठीक है, उनके माता पिता क्या थे, कूड़ा बीनने के ऊपर निर्भर थे और उनकी जीविका चलाने और उनको भोजन देने के अलावा और कोई खर्च नहीं उठा सकते थे, वो इतने गरीब थे। In total their poverty was the plight that compelled Saheb and others like him to wander in the street of Delhi for rag picking. In total पूरे में बोले तो, पूरा बोले तो, शॉर्ट में बोले तो, देयर पॉवर्टी उनकी गरीबी, प्लाइट थी, वजह थी, दैट जो कंपेल उन्हें प्रेरित करती थी, दबाव बनाती थी, दबाव, ठीक है, साहेब, साहेब को एंड अदर्स लाइक हिम और उसकी तरह दूसरे लोगों को प्रेरित करती थी, टू वांडर घूमने के लिए, in the street of Delhi for rag picking, Delhi की गलियों में घूमकर कूड़ा बीनने के लिए प्रेरित करती थी। गरीबी ही थी जो साहेब और उसकी तरह से और लोगों को दिल्ली की गलियों में घूमकर कूड़ा बीनने के लिए प्रेरित करती थी। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दूसरा LONG ANSWER TYPE QUESTION का। इसमें आपको आपके एग्जाम में आएगा, इसमें, इसमें 80 वर्ड्स में आप इसका वर्णन कीजिए, इसको बताइए, ठीक है। तो देखते हैं आइए आगे। चिल्ड्रंस लाइक साहेब, साहेब की तरह और बच्चे ऑफन अक्सर go to go for private job, private नौकर, नौकरी पर जाते हैं इन वेरी स्मॉल एज, बहुत छोटी उम्र में। साहेब की तरह और बच्चे छोटी उम्र में प्राइवेट नौकरी करने जाते हैं, ठीक है। In this their final destiny, is this their final destiny, प्रश्न पूछ रहे हैं, इज दिस क्या यह है, देयर मीन्स उनकी फाइनल डेस्टिनी, अंतिम भाग्य, क्या उनका ये अंतिम भाग्य है। How can such situation be overcome, how can such situation, ऐसी स्थिति कैसे बी ओवरकम आ सकती है, आती है, ऐसी स्थिति कैसे आती है। आंसर है children like Saheb, children like Saheb often starts, अक्सर शुरू कर देते हैं, टू डू द जॉब्स, नौकरी करना, साहेब की तरह और बच्चे नौकरी करना स्टार्ट कर देते हैं इन वेरी स्मॉल एज, बहुत छोटी उम्र में। एंड द ओनली रीजन, और इसका केवल कारण, बिहाइंड पीछे, इसके पीछे केवल कारण क्या होता है, इट इज देयर पावर्टी, उनकी गरीबी होती है। साहेब की तरह और छोटे लड़के छोटी उम्र में ही नौकरी करना शुरू कर देते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण और इसका केवल कारण क्या कर सकते हैं, क्या होती है, गरीबी होती है। इसका सबसे बड़ा कारण, केवल कारण एक गरीबी होती है। देयर पेरेंट्स, उनके माता पिता, हैव टू अर्न मनी, पैसे कमाने के लिए, फॉर सर्वाइवल फर्स्ट, जीवित रहने के लिए। उनके माता पिता को जीवित रहने के लिए पैसे कमाने के लिए कमाने होते हैं। देन दे कुड थिंक, उनके माता पिता को सर्वाइवल के लिए, जीवित रहने के लिए पैसे कमाने होते हैं। Then they, then they could think for any other expense, उसके बाद ही वे किसी और चीज़ के, और चीज़ और खर्च के बारे में सोच सकते हैं। समटाइम्स, कभी-कभी, दे फाइंड, वे पाते हैं, no value of education in their life. Sometimes किसी, किसी, कभी-कभी वे शिक्षा का अपने जीवन में कोई भी जगह नहीं पाते हैं, स्थान नहीं पाते। Remains uneducated. Sometimes they find no value of education in their life and remains uneducated. किस, क-, कुछ समय वे या कभी-कभी वे शिक्षा का अपने जीवन में कोई महत्व नहीं समझते हैं, उनका, उनको शि-, उनको शिक्षा का कोई महत्व समझ में नहीं आता है और वे अशिक्षित रह जाते हैं। मोस्टली, अधिकतम या अधिक बार, दिस बिकम्स, यह हो जाता है, देयर फाइनल डेस्टिनी, उनका अंतिम भाग्य। बिकॉज, क्योंकि, व्हेन दे इंगेज, जब वे जुड़ते हैं या जोड़ते हैं, इन देमसेल्फ, अपने आप को, इन सच जॉब्स, ऐसी नौकरियों में, वंस, एक बार। ऐसा तब हो जाता है जब वे ऐसी नौकरियों में पहली बार अपने आप को जोड़ते हैं या पहली बार ऐसी नौकरियाँ करते हैं। देन इट सीम्स, तब यह मालूम होता है, वेरी हार्ड, ये बहुत कठिन, एंड इम्पॉसिबल, और असंभव, to run out of those, उनसे बाहर जाना। जब वे ऐसी नौकरियों को से जुड़ते हैं, ऐसी नौकरियों को करते हैं, ऐसी जॉब्स को, ऐसे काम को करते हैं, तब यह मालूम पड़ता है कि इनसे बाहर जाना बहुत ही कठिन है। सो इसलिए टिल देयर एज, उनकी उम्र में, दे गॉट ट्रैप्ड, उन वे फंसा लिए जाते हैं। दे गॉट ट्रैप्ड, वे फंसा लिए जाते हैं। इन सच जॉब्स, इन कामों में, इन कामों में उन्हें फंसा लिया जाता है। एंड डिप्राइव्ड, और वंचित कर दिया जाता है, ठीक है, ऑफ रियल एजुकेशन, वास्तविक शिक्षा से। इस उम्र में, इसलिए इस उम्र में वे ऐसी नौकरियों में फंसा लिए जाते हैं, फंस जाते हैं और उन, उन्हें और वास्तविक शिक्षा से क्या हो जाते हैं, वंचित रह जाते हैं। सच सिचुएशन, ऐसी स्थिति can only be overcome, such situation can only be overcome, ऐसी स्थिति तब आ सकती है by the combined efforts, combined means मिल करके, एफर्ट मीन्स प्रयास, ऑफ पेरेंट्स माता पिता and government both. Such situation can only be overcome by the combined efforts of parents and government both. ऐसी स्थिति माता पिता, उनके माता पिताओं और सरकार के सह साथ, सरकार के का साथ मिल करके प्रयास करने पर ही बदल सकती है, ठीक है। Every section of the society, section means भाग, हिस्सा, ऑफ सोसाइटी समाज के, समाज के हर हिस्से को, समाज के हर हिस्से को हैव टू वर्क, काम करना होगा, कॉमनली सामान्य रूप से, साथ साथ, एंड डेडिकली, डेडिकेटली और समर्पित भाव से, टू फाइट लड़ने के लिए, with this evil of the society, इस सामाजिक बुराई से लड़ने के लिए उनके माता-पिता, सरकारों और समाज के हर भागों को साथ मिल करके लड़ना होगा, साथ मिल करके लड़ना होगा, तभी भी यह समाज का, समाज की ऐसी ये बुराई दूर हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, हु वाज मुकेश, मुकेश कौन था? What did he want to do in life, वह अपने जीवन में क्या करना चाहता था? मुकेश कौन था, वह अपने जीवन में क्या करना चाहता था? What and what did he not want to follow, और वह क्या नहीं करना चाहता था, क्या अनुसरण नहीं करना चाहता था? आंसर है इसका Mukesh was, Mukesh was a member, एक सदस्य था, ऑफ द फैमिली, परिवार का, फ्रॉम फिरोजाबाद, फिरोजाबाद का। मुकेश एक परि-, फिरोजाबाद के एक परिवार का सदस्य था। इंगेज इन बैंगल मेकिंग, जो चूड़ियाँ बनाने वाले काम से जुड़ा हुआ था। मुकेश फिरोजाबाद के ऐसे परिवार से का सदस्य था जो चूड़ियाँ बनाने में लगा हुआ था। हिज होल फैमिली, उसका पूरा परिवार, सिंस लास्ट मेनी जनरेशन, पिछले कई पीढ़ियों से उसकी पूरी फैमिली, पूरा परिवार पिछले कई पीढ़ियों से वाज इन्वॉल्व लगा हुआ था इन ओनली बैंगल मेकिंग, केवल चूड़ियाँ बनाने में। उसका परिवार पिछले कई पीढ़ियों से केवल चूड़ियाँ बनाने वाले काम में लगा हुआ था। सो इसलिए नो पर्सन, कोई भी व्यक्ति ऑफ सच बैंगल मेकिंग, इस प्रकार के चूड़ियाँ बनाने वाले, इसलिए चूड़ियाँ बनाने वाला कोई भी व्यक्ति फैमिलीज परिवार कुड थिंक सोच सकता था of any other work naturally, प्राकृतिक रूप से या वास्तविक रूप से कोई भी चूड़ियाँ बनाने वाले परिवार का सदस्य कोई और काम करने के लिए नहीं सोच सकता था। एंड एज बिकॉज, इस प्रकार क्योंकि ऑफ फैमिली ट्रेड, यह एक इस प्रकार यह एक पारिवारिक व्यवसाय बन गया था। He himself too had to do the same work, he himself उसे स्वयं भी, टू मीन्स भी, उसे स्वयं भी had to do the same work, उसे यह समान काम, यही काम करना, करना था, करना पड़ता था। बट मुकेश, लेकिन मुकेश नेवर वांटेड, नहीं चाहता था टू फॉलो दैट ट्रेडिशन, इस परंपरा को मानना, इस परंपरा को अनुसरण करना वो नहीं चाहता था। एक्चुअली निश्चित रूप से he wanted to be a motor mechanic, निश्चित रूप से वह एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। फॉर विच, जिससे he had to take a great pain going against his family tradition and members. For which, जिससे he had to, for which जिससे he had to take a great pain going against his family, इस प्रकार उसका उसके परिवार से विपरीत जाना एक कठिन काम था और ट्रेडिशन ऑफ उसके घर के सदस्यों की परंपरा के प्रतिकूल था, ये कठिन था, दर्द देने वाला था। ठीक है, विदाउट सपोर्ट्स, बिना समर्थन के, बिना किसी सहायता के, taking the training, taking the training, training लेना, going very far from his house for learning E T C, बिना किसी सहायता के ट्रेनिंग लेना और अपने घर से इतना दूर जाना सीखने के लिए इत्यादि, ये सब चीज़ें बहुत ही कठिन थी, बहुत ही दर्द से भरी हुई थी। व्हेन, जब, व्हेन जब द ऑथर लेखक, व्हेन द ऑथर जब लेखक आस्क्ड हिम उनसे, उससे पूछी, आस्क्ड हिम उससे पूछी, about his good, about his good उसकी अच्छाई के बारे में पूछती हैं, उसके क-, कि वो क्या करना चाहता है। ही स्ट्रेट फॉरवर्ड, वो सीधे बोलता है, रिप्लाइड, ही स्ट्रेट फॉरवर्डली वो एक बिल्कुल सीधे सामने रिप्लाइड उत्तर देता है, बोलता है, for motor mechanic, motor mechanic. जब लेखिका उससे उसकी इच्छा के बारे में, उसके, उसको क्या अच्छा लगता है इस ये पूछती हैं, तो वो सीधे सीधा उत्तर देता है कि वो मोटर मैकेनिक बनेगा। आगे अगला प्रश्न है चौथा, what did the narrator notice, what did the narrator notice, लेखक क्या पाता है in the locality, what did the narrator notice in the locality, narrator लेखक स्थानीय रूप से क्या पाता है। वेयर मीन्स जहाँ, मुकेश लिव्ड मुकेश रहता है, लेखक मुकेश जहाँ रहता है उसके आसपास क्या पाता है, क्या उसे दिखाई देता है, क्या महसूस होता है। व्हाट वाज द कंडीशन, क्या स्थिति थी ऑफ बैंगल मेकर्स, चूड़ी बनाने वालों की, चूड़ी बनाने वालों की क्या स्थिति थी। आंसर है वेयर मुकेश लिव्ड, जहाँ मुकेश रहता था, देयर द नरेटर नोटिस्ड, वहाँ लेखक ने, लेखिका ने पाया, महसूस किया, ए लॉट ऑफ थिंग्स, बहुत सारी बातों को, बहुत सारी चीज़ों को, एज चिल्ड्रन इलीगली वर्किंग, जैसे कि, जैसा कि बच्चे अवैध रूप से काम कर रहे थे, इन द ग्लास फर्नेस, कांच की भट्टियों में, विथ हाई टेम्परेचर, उच्च तापमान पर, ऊंचे तापमान पर। जहाँ पर मुकेश रहता था वहाँ लेखिका ने पाया कि बहुत सारे बच्चे अवैध रूप से कांच की भट्टियों में, ऊंचे तापमान वाली भट्टियों में काम कर रहे थे। इन डिंगी सेल्स, गंदी, गंदे कमरों में, सेल्स में छोटी छोटी कोठरी होता है, छोटी कोठरियों में, विदाउट एयर एंड लाउड, बिना हवा और प्रकाश के, बिना हवा और प्रकाश के वे काम करते थे। Stinking choked lanes, sting, stinking choked lane with garbage, stinking choked lane भयानक रूप से भरी हुई, लेंस गलियां, विथ गार्बेज कचरे से, कचरे से बुरी तरह पटी हुई गलियां, पास्ट होम्स बगल के घर, that remains hovels with crumbling walls, पास पास के घर घरों की घरों की दीवारें गिर गई थी, गिर रही थी, ठीक है, और खंडहर थे। उबली डोर्स, बिल्कुल हिलते डुलते दरवाजे थे। Humans and animals living together, मनुष्य और जानवर साथ साथ रह रहे थे। वहाँ पे ये लेखक क्या, लेखक को क्या मिलता है इसमें ये वर्णन किए हैं, ठीक है। मुकेश हाउस, मुकेश का घर, विथ ए हाफ बिल्ट, आधा अधूरा बना हुआ, sack sack and many other miserable things, sack डूबी हुई, a many other miserable things, बहुत सारी चीज़ें दुख कर, दुखी कर देने वाली चीज़ें, खराब कर चीज़ें, ठीक है, कष्टदायी चीज़ें वहाँ थीं। देयर वहाँ द नरेटर लेखिका नोटिस्ड पाती हैं दैट की the condition of bangle makers, वहाँ लेखिका पाती हैं, महसूस करती हैं, ध्यान देती हैं कि चूड़ी बनाने वालों की स्थिति वाज वेरी पिटिबल, पिटिएबल, चूड़ी बनाने वालों की स्थिति बहुत ही करुणामय थी, बहुत ही दयनीय थी। दे वर वेरी पुअर, वे बहुत गरीब थे। Even after having the lunch, even after having the lunch, यहाँ तक कि भोजन करने के बाद, यहाँ तक कि दोपहर के भोजन करने के बाद, there was no surety of dinner. Surety means निश्चिंतता या निश्चित, वहाँ पर रात का भोजन मिल जाएगा ये निश्चित नहीं था। यहाँ तक कि दोपहर का भोजन करने के बाद शाम का भोजन मिलने की भी गारंटी नहीं थी, ये निश्चित नहीं था कि दोपहर का भोजन मिल जाएगा तो शाम का मिलेगा कि नहीं। The labour of bangle makers, the labour of bangle makers, labour means परिश्रम, the bangle of bangle makers means चूड़ी बनाने वालों का, वाज वेरी हार्ड, बहुत कठिन था। वेयर एज देयर इनकम, जबकि उनकी, उनकी अर्निंग कह सकते हैं, उनकी, उनका वेतन कह सकते हैं, वाज टू लो, बहुत अधिक कम था। चूड़ी बनाने वालों का परिश्रम बहुत कठिन था, लेकिन उनकी इनकम, उनका वेतन बहुत कम था। दैट की they were unable to send their children to the school, that इसलिए, इसी कारणवश, they were unable to send, वे भेजने में असमर्थ थे, देयर चिल्ड्रन अपने बच्चों को, टू द स्कूल, स्कूल, वे अपने बच्चों को स्कूल भेजने में असमर्थ थे। They were continuously fighting with poverty, they were वे थे, कंटिन्यूअसली मीन्स लगातार, फाइटिंग मीन्स लड़ रहे, विथ पॉवर्टी, वे पॉवर्टी के साथ, गरीबी के साथ लगातार लड़ रहे थे। अगला प्रश्न है पांचवा आपका लॉन्ग आंसर टाइप का, इसमें कुल सात प्रश्न हैं, जिसमें से पांचवा प्रश्न आपका है, पुस्तक के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। प्रश्न है, every other house on in Firozabad, हर दूसरा परिवार, हर दूसरा घर, फिरोजाबाद में हर दूसरा घर इज इंगेज लगा हुआ है इन ग्लास इंडस्ट्री, कांच उद्योग में। फिरोजाबाद का हर दूसरा घर कांच उद्योग में लगा हुआ है। इन एवरी अदर यार्ड्स, हर दूसरे आंगन में, there finds the spiral of bangle, वहाँ चूड़ियों के ढेर लगे हुए हैं, बहुत सारी चूड़ियाँ पाई जा रही हैं, पाई जाती हैं। Even then the makers remain in miserable condition, जबकि चूड़ी बनाने वाले बहुत ही बुरी स्थिति में रहते हैं, बहुत ही कष्टदायी दुखदायी स्थिति में। मिजरेबल मीन्स कष्टदायी दुखदायी स्थिति में रहते हैं। व्हाट आर द रीजंस, क्या कारण थे, एक्सप्लेन तो व्याख्या करिए, विद द सजेशन सुझाव के साथ, टू ओवरकम दिस सिचुएशन, ऐसी स्थिति आने में अपना सुझाव देते हुए विस्तार से बताइए कि ऐसी स्थिति क्यों आती है, इस पर आपके क्या विचार हैं, इस पर व्याख्या व्याख्या करिए, इस पर अपने विचार को विस्तार से बताइए। तो इसका उत्तर आइए देखते हैं कि उत्तर क्या है। इन इंडिया, भारत में Firozabad, Firozabad is the largest, largest में सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर उत्पादक ऑफ बैंगल चूड़ियों का। भारत में फिरोजाबाद सबसे बड़ा चूड़ियों का उत्पादक है, उत्पादन करने वाला है। यानी फिरोजाबाद में, पूरे भारत में फिरोजाबाद में सबसे अधिक चूड़ियों का उत्पादन किया जाता है, सबसे अधिक चूड़ियाँ बनाई जाती हैं फिरोजाबाद में। एवरी अदर हाउस, हर दूसरा घर, इन फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में, इन इज इंगेज लगा हुआ है, इन ग्लास इंडस्ट्री, कांच उद्योग में। फिरोजाबाद में हर दूसरा घर कांच उद्योग में लगा हुआ है। इन एवरी अदर यार्ड्स, हर दूसरे आंगन में, there finds the spiral of bangles, चूड़ियों के सर्कल, स्पाइरल्स, स्पाइरल्स मीन्स होता है गोल घेरा, चूड़ियों को ही कहा जाता है कि हर दूसरे घर में, हर दूसरे आंगन में चूड़ियाँ पाई जाती हैं। आउट व्हाट एन आयरनी, इसके विपरीत यह है आ, बिल्कुल परेशान कर देने वाली बात है दैट की दीज फैमिलीज ये परिवार ऑलवेज हमेशा रिमेन इन मिजरेबल कंडीशन की दुख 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 भरे स्थिति में रहती हैं। हर दूसरे आँगन में बहुत सारी चूड़ियाँ भरी हुई हैं, फिर भी इसके विपरीत ये परिवार हमेशा बिल्कुल कष्टदायी स्थिति में रहते हैं। द रीजन कारण बिहाइंड इट इसके पीछे आर है a lot in many ways as since generation. A reason behind it इसके पीछे कारण यह है are a lot in many ways बहुत सारे, इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं एज सिंस जनरेशन पिछले कई पीढ़ियों से इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। दे हैव बीन इंगेज्ड वे लगे हुए हैं इन ओनली बैंगल मेकिंग केवल चूड़ी बनाने में and not seen any other things never और उन्होंने कभी भी दूसरी चीज़ नहीं देखा। सो, इसलिए they are totally dependent on this trade इसलिए वे पूरी तरह से इसी व्यवसाय पर निर्भर हैं। व्हेनेवर जब कभी दे थिंक वे सोचते हैं और अथवा एफर्ट प्रयास करते हैं फॉर एनी अदर ट्रेड किसी अन्य व्यवसाय के लिए, अन्य काम के लिए, जब कभी वे सोच किसी अन्य काम के लिए, अन्य व्यवसाय के लिए सोचते हैं अथवा उसे करने का प्रयास करते हैं, दे आर स्टॉप्ड वे अवरुद्ध हो जाते हैं, रुक जाते हैं एंड होल्ड अप और परेशान हो जाते हैं, परेशान कर दिए जाते हैं बाय द पुलिस, पुलिस के द्वारा एंड अदर पर्सन और दूसरे व्यक्तियों के द्वारा, लाइक जैसे मिडिलमैन मध्यस्थता करने वाले, दलाल, साहूकार्स, द कीपर्स ऑफ लॉ कानून बनाने वाले, कानून के रखवाले, द ब्यूरोक्रेट्स नौकरशाह एंड द पॉलिटिशियन और राजनीति करने वाले राजनीतिज्ञ। जब वे यहाँ से देखिए, whenever they think or effort for any other trade they are stopped and held up by the police and other persons like middleman, sahukars, the keepers of law, the bureaucrats and the politicians. जब कभी वे किसी दूसरे व्यवसाय के बारे में सोचते हैं या उसे करने का प्रयास करते हैं तो वे उन्हें रोक दिया जाता है और परेशान किया जाता है। किसके द्वारा? पुलिस के द्वारा, मध्यस्थता करने वाले दलालों के द्वारा, साहूकार और कानून को बनाने वाले और नौकरशाहों और राजनीतिज्ञों के द्वारा उन्हें परेशान किया जाता है। देयर कंडीशन, उनकी स्थिति, कैन ओनली बी रिफॉर्म्ड, केवल तभी सुधारी जा सकती है, बाय द कंबाइंड, मिल करके, एफर्ट प्रयास, of bangle makers, of bangle makers and और गवर्नमेंट सरकार से बोथ दोनों, उनकी स्थिति बैंक चूड़ी बनाने वाले और सरकार के मिलकर काम करने से ही सुधारी जा सकती है। देयर प्रोडक्ट्स, उनका उत्पाद, शुड बी गिवन, दिया जाना चाहिए, hallmark, hallmark and kept free from taxes, और एंड केप्ट और कर दिया जाना चाहिए फ्री मुक्त, फ्रॉम टैक्सेज टैक्सों से। उनका जो उत्पाद है उसको हॉलमार्क लगाना चाहिए और टैक्सों से फ्री कर दिया जाना चाहिए। हॉलमार्क में उसको स्पेशल चिन्ह मिल जाएगा, तो इससे जो है कोई भी कहीं भी वो बिना रोक टोक के उनको बेचा जा सकता है, उनकी अच्छी कीमत मिल जाएगी, किसी तरह के जो टैक्स लगे हुए हैं वो मुक्त हो जाएंगे उससे। तो जो सारी पूंजी उनकी कमाई रहेगी वो सीधे उनके हाथ में रहेगी। टैक्स जब लगता है तो उनकी कमाई का एक बड़ा हिस्सा तो टैक्स में ही चला जाता है, ठीक है। इसलिए कह रहे हैं कि उनके उत्पादों पर हॉलमार्क लगना चाहिए और टैक्सों से उनके उत्पादन को, उत्पाद को मुक्त कर दिया जाना चाहिए। They should be given an opportunity, they should be given an opportunity, उन्हें अवसर दिया जाना चाहिए, टू सेल, बेचने के लिए, देयर प्रोडक्ट्स, अपने उत्पादों को, डायरेक्टली टू द कंपनीज, कंपनियों को सीधे बेचने के लिए उन्हें अवसर दिए जाना चाहिए। एंड द मीडिएटर्स, और मध्यस्थता करने वालों को मस्ट बी रिमूव्ड, हटा देना चाहिए, और मध्यस्थता करने वाले को हटा देना चाहिए, क्योंकि वो बीच का जो फ़ायदा है वो खा जाते हैं, जो मोटा पैसा रहता है उसको खा जाते हैं, जो थोड़ा-थोड़ा पैसा है वो उनको कठिन परिश्रम करने वालों को दे करके वो बहला देते हैं। आगे देखते हैं, इवन द, यहाँ तक कि गवर्नमेंट सरकार को कैन गिव सब्सिडी, सब्सिडी देना चाहिए, सब्सिडी मीन्स छूट, यहाँ तक कि सरकार को छूट देना चाहिए। एंड और कैसी लो इंटरेस्ट लोन, और कम ब्याज पर लोन देना चाहिए, to these people, these poor bangle makers, इन गरीब चूड़ी बनाने वालों को नीची दर पर, निचली दर पर लोन देना चाहिए, नीचे मतलब निम्न ब्याज पर, कम ब्याज पर लोन देना चाहिए। छठवां है आपका प्रश्न, छठवां प्रश्न आता है, What is the vicious circle? What is the vicious circle? दुष्चक्र क्या है? ऑफ मिडिल मैन, मध्यस्थता करने वालों का, दलालों का, मध्यस्थता करने वालों का दुष्चक्र क्या है? हाउ आर दे ट्रैप्ड, वे कैसे फंसा लेते हैं या फंसा लिए, लिए हैं। Since the time of their forefathers, उनको उनके पूर्वजों से, पूर्वजों से ही उनको उन्होंने कैसे फंस, फंसा लिया है। जो चूड़ी बनाने वाले हैं उनके पूर्वजों से ही, उनके पूर्वज को फंसाया, उनको फंसा रहे हैं, फिर उनको आने वाले उनके जनरेशन को भी फंसाएंगे। तो ऐसा कैसे हो रहा है, वो कैसे कर लेते? कैन दे गेट ऑर्गेनाइज्ड, क्या वे संगठित हो सकते हैं? इफ़ नॉट, यदि नहीं, वाई क्यों, एक्सप्लेन, व्याख्या करिए। ये प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, इसमें देखते हैं उसका उत्तर क्या है। The vicious circle, the vicious circle of middle man, मध्यस्थता करने वालों का दुष्चक्र, इज है श्योरली वेरी विशियस, वास्तव में बहुत ही दुष्कर, बहुत ही बुरा। जिन दलालों का जो दुष्चक्र है जो वह बहुत ही बुरा है। एक्चुअली वास्तव में, वेनेवर जब कभी, दीज बैंगल मेकर्स ये चूड़ी बनाने वाले, state out, step out to come forward, आगे आना चाहते हैं, फॉर एनी अदर वर्क, किसी दूसरे काम के लिए, कि किसी दूसरे काम के लिए जब ये चूड़ी बनाने वाले उससे निकलना चाहते हैं, दे आर हॉल्ड अप, वे मजबूर कर दिए जाते हैं, परेशान कर दिए जाते हैं, एंड स्टॉप, रोक दिए जाते हैं, बाय द पुलिसमैन, पुलिस कर्मियों के द्वारा, एंड साहूकार, साहूकारों के द्वारा, मिडिल मैन, दलालों के द्वारा, द कीपर्स ऑफ लॉ, कानून बनाने वालों के द्वारा, द ब्यूरोक्रेट्स, नौकरशाहों के द्वारा, एंड पॉलिटिशियंस, और राजनीति करने वालों के द्वारा। जब कभी ये चूड़ी बनाने वाले उस काम से बाहर आकर दू-, कोई दूसरा काम करना चाहते हैं तो उन्हें पुलिस के द्वारा, साहूकारों के द्वारा, दलालों के द्वारा, कानून बनाने वाले, नौकरशाह और पॉलिटिशियंस के द्वारा इन्हें रोक दिया जाता है और परेशान किया जाता है। वेनेवर, जब कभी, they even think of any other trade, जब कभी वे दूसरे किसी व्यापार के बारे में, व्यवसाय के बारे में सोचते हैं, देयर थिंकिंग, उनके सोच, एंड एबिलिटी, योग्यता, आर किल्ड, मार दी जाती हैं। उनकी सोच और उनकी योग्यताओं को बिल्कुल कुचल दिया जाता है। एंड द विशियस सर्कल और दुष्चक्र of so called gentleman of the society, ये जो दुष्चक्र है यह जेंटलमैन ऑफ सोसाइटी, ये लोग समाज के सज्जन बने रहते हैं। ये जो दुष्चक्र करने वाले हैं, बनाने वाले हैं, ये समाज में अच्छे बने रहते हैं। सीम्स मोर पावरफुल, अधिक शक्तिशाली हो जाते हैं। Than the web of spider, than the a web of spider, एक मकड़ी के जाले की तरह ये और पावरफुल हो जाते हैं। दे हैव बीन ट्रैप्ड, उन्हें फंसा लिया जाता है, फंसा लिया गया है। Since the time of their forefather, उनके उनके पूर्वजों से ही उन उनको फंसा लिया गया है। Due to the same reason because, एक बिल्कुल समान कारणवश, एक ही कारण है उसका फंसने का। This legacy is being transferred to every next generation, क्योंकि ये जो लेगेसी है, ये जो परंपरा है, एक परिवार से दूसरे परिवार को स्थानांतरित कर दी जाती है। And due to this naturally, and due to this naturally, और वास्तव में इसी के कारणवश फेल्ट एंड गिवन लेगेसी, और ये जो है एक दूसरे, एक से दूसरे तक ये जो है परंपरा आती जाती रहती है। और इसी कारणवश द चाइल्ड, बच्चे एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मीन्स स्वीकार कर लेता है। इसी कारणवश द चाइल्ड, बच्चा इसे स्वीकार कर लेता है, इट इसे वेरी ऑर्डिनरी, बहुत सामान्य रूप से। इसी कारण कोई बच्चा इसे बिल्कुल साधारण तरीके से, बिल्कुल शालीनता से इसे स्वीकार कर लेता है कि हमें भी अब चूड़ी ही बनाना है। They can never be organised, वे कभी भी संगठित नहीं हो सकते हैं। सो इजली, इतनी आसानी से, बिकॉज क्योंकि द मिडिल मैन, मध्यस्थता करने वाले, एंड अदर और दूसरे, do not let them organised, उन्हें संगठित नहीं होने देना चाहेंगे। वे इतनी आसानी से संगठित नहीं हो सकते हैं क्योंकि मध्यस्थता करने वाले दलाल और अन्य लोग उन्हें संगठित नहीं होने देना चाहेंगे। बिकॉज क्योंकि ऑफ देयर ओन ग्रीड, क्योंकि वो अपने स्वयं के लालचवश एंड सेल्फिशनेस और स्वार्थवादितावश, अपनी, अपने खुद के लालच और स्वार्थपन के वजह से वे उन्हें कभी भी संगठित होने देना नहीं चाहेंगे। दीज सो कॉल्ड, इसलिए ये कहा जाता है इम्पोर्टेंट, महत्वपूर्ण पर्सन, व्यक्ति ऑफ द सोसाइटी, ऑफ द सोसाइटी समाज का। इसलिए ये कहा जाता है कि समाज का कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति थिंक्स सोच सकता है, सोचता है ओनली ऑफ देमसेल्फ उनके बारे में। इसलिए समाज का कोई एक महत्वपूर्ण व्यक्ति उनके बारे में सोचता है एंड और डू द फेक प्रोमिसेस और उनके सामने झूठे लुभावने वादे करता है, शोविंग दिखाते हुए फॉल्स सिंपैथी झूठी दया, झूठी सद्भावना। कोई भी समाज का कोई भी महत्वपूर्ण व्यक्ति उनके लिए केवल झूठे वादे और झूठी सिंपैथी, झूठी सद्भावना उनके प्रति दिखाता है जो वास्तव में नहीं होती है। सो इसलिए देयर, सो इसलिए देयर बैंगल मेकर्स के, के लिए कह रहे हैं, इसलिए बैंगल मेकर्स की चूड़ी बनाने वालों की रिफॉर्म्स मीन्स सुधार, रिमेन्स निर्भर है, रुका हुआ है, ए चैलेंज एक चेतावनी, एक बिल्कुल कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, चैलेंज मीन्स एक चुनौती है, ठीक है, फॉर देम उनके लिए, एज वेल उसी प्रकार से फॉर गवर्नमेंट सरकार के लिए। इसलिए चूड़ी बनाने वालों का सुधार उनके लिए और उसी प्रकार से सरकार के लिए एक चुनौती बना हुआ है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है सातवां, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन का, इसमें देखते हैं how, how is Mukesh different, Mukesh कैसे अलग है, भिन्न है फ्रॉम द अदर्स दूसरे लोगों से, बैंगल मेकर्स दूसरे अन्य चूड़ी बनाने वाले लोगों से कैसे अलग है, और फिरोजाबाद, फिरोजाबाद के मुकेश फिरोजाबाद के और चूड़ी बनाने वालों से कैसे अलग है, इसका देखते हैं उत्तर, उत्तर क्या है। ये जो आपका सातवां प्रश्न है, पहले ये सुन लीजिए कि ये आप देखेंगे अपनी बुक में तो जो ती-, तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न था who was Mukesh, what did he want to do in his life and what did he not want to follow. Mukesh कौन था, वह अपने जीवन में क्या करना चाहता था और किस चीज़ का अनुसरण नहीं करना चाहता था, ठीक है। तो उसका उत्तर और इस प्रश्न का, इस सातवें प्रश्न का उत्तर, तीसरे प्रश्न का उत्तर और सातवें प्रश्न का उत्तर सेम है, क्योंकि इसमें भी ये पूछ रहे हैं कि फिरोजाबाद के अन्य चूड़ी विक्रेताओं से, चूड़ी बनाने वालों से मुकेश कैसे भिन्न है। तो इसका उत्तर देखिए, यानी प्रश्न तो दो हैं लेकिन प-, तीसरा और सातवां, लेकिन उसका भाव एक ही है, उसके उत्तर भी एक होंगे। देखिए उत्तर देखिए, Mukesh was a member of family from Firozabad engaged in bangle making.
मुकेश फिरोजाबाद के एक चूड़ी बनाने वाले परिवार से जुड़ा हुआ था या संबंधित था या उस परिवार का था। हिज होल फैमिली, उसका पूरा परिवार, सिंस लास्ट मेनी जनरेशन, पिछली कई पीढ़ियों से, वाज इन्वॉल्व, जुड़ा हुआ था, इन ओनली बैंगल मेकिंग, केवल चूड़ी बनाने में। उसका पूरा परिवार पिछले कई पीढ़ियों से केवल चूड़ी बनाने में लगा हुआ था। सो इसलिए no person of such bangle families, bangle bangle making families could think of any other work naturally. इसलिए इस चूड़ी बनाने वाले परिवार का कोई भी सदस्य वास्तव में कोई अन्य काम करने के लिए सोच नहीं सकता था। जब पूरा परिवार चूड़ी बना रहा है, उसी में बचपन से कोई बच्चा लग जाता है तो वो उसी के अनुसार उसके, उसका बुद्धि विकास हो गया, सोच उसकी वहीं तक रह जाएगी, उसी वातावरण में रहते रहते, तो वो अन्य चीज़ के लिए कैसे सोच सकता है। जब तक वो सोचने की उसकी उम्र आएगी तब तक उसके हाथ से चीज़ें, बातें निकल गई रहेंगी। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों। एज बिकॉज, इस प्रकार ऑफ फैमिली ट्रेड, क्योंकि यह एक परिवार का परिवार, इस प्रकार एक परिवार का ये क्या है, व्यापार हो गया। He himself too had to do the same work, उसे खुद भी यह काम करना पड़ता था। मुकेश के लिए कह रहे हैं कि उसे भी यह काम भी काम करना पड़ता था। बट मुकेश, लेकिन मुकेश नेवर वांटेड, कभी नहीं चाहता था, टू फॉलो दैट ट्रेडिशन, इस परंपरा का अनुसरण करना नहीं चाहता था। लेकिन मुकेश जो है इस परंपरा का अनुसरण नहीं करना चाहता था। अब उसमें देखिए जैसे प्रश्न है कि मुकेश अन्य चूड़ी बनाने वालों से भिन्न कैसे है, तो देखिए और लोग तो चूड़ियाँ ही बना रहे हैं, उसके आगे सोच नहीं रहे हैं, लेकिन मुकेश क्या है, उससे अलग सोच रहा है कि मैं चूड़ियाँ नहीं बनाऊंगा, मैं तो क्या बनाऊंगा, मोटर मैकेनिक बनाऊंगा। आगे देखते हैं, एक्चुअली वास्तव में he wanted to be a motor mechanic, वास्तव में वह एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। फॉर विच, जिससे, he had to take a great pain going against his family tradition and members. For his, जिससे he had to take a great pain going, जिससे वह इस पर, इससे, इस दर्द से दूर जा सकता था, against his family tradition and members, और उसके उस वह जो है अपने परिवार की परंपराओं से और दुख दुखों से दूर जा सकता था या अलग हो सकता था। ठीक है, विदाउट सपोर्ट, बिना समर्थन के, बिना किसी सहायता के, टेकिंग द ट्रेनिंग, मदद लेना, गोइंग वेरी फार, बहुत दूर जाना, फॉर फ्रॉम हिज हाउस, और उसके घर से, फॉर लर्निंग ईटीसी, उसके घर से बिना किसी मदद के उसके घर वहाँ जा कर के ट्रेनिंग लेना, अपने घर से दूर जा कर के ट्रेनिंग लेना, ये सब चीज़ें जो है बहुत कठिन थी, ये बिल्कुल दर्द देने वाली थी, परेशान करने वाली थी। ठीक है, आगे है व्हेन, जब द ऑथर आस्क्ड, जब ऑथर ने पूछा, लेखिका ने पूछा, हिम उससे अबाउट हिज गुड, जब उसके उसे अच्छी लगने वाली बात पूछा कि उसे क्या अच्छा लगता है, ही स्ट्रेट फॉरवर्डली, वो बिल्कुल सीधा सामने बोला, रिप्लाइड उत्तर दिया, बोला for motor mechanic, motor mechanic के लिए, मोटर मैकेनिक बनने के लिए। इसलिए जब लेखिका ने पूछा कि तुम क्या करना चाहते हो, तो वो बोला कि मैं मोटर मैकेनिक बनूंगा। तो इस प्रकार से ये मुकेश क्या है, अन्य जो है चूड़ी बनाने वाले बच्चों से, आदमियों से अलग है, यही ये पूछना चाह रहे थे। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका long answer type question chapter lost spring का। इसके आगे आपका है लैंग्वेज स्टडी एमसीक्यूज। ठीक है दोस्तों, तो हम आपसे उम्मीद करते हैं कि जो लैंग्वेज स्टडी एमसीक्यूज हैं उसको आप खुद करें, क्योंकि इतना आपने ये लेसन का ट्रांसलेशन हिंदी में पढ़ लिया, इसके पहले भी हमने आपको इसमें जो लैंग्वेज स्टडी दिया गया था, टॉकिंग अबाउट, अबाउट टेक्स्ट में दिया था, उसको पढ़ाया हमने। तो ये अपने आप को आप चेक करिए, ठीक है, कि इस, इसमें कुल आपको तेरह प्रश्न मिलेंगे, आप खुद से करें, ठीक है, बिल्कुल प्रैक्टिस करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए और बिल्कुल मोटिवेटेड रहिए, किसी तरह का टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। और हम जो है आपका ये बोर्ड एग्ज़ाम जो है, उस बोर्ड एग्ज़ाम से पहले आपका सिलेबस समाप्त कर देंगे और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आप कहेंगे तो उनको भी हम फिर से रिवाइज करवाते हुए आपको फिर से पढ़ा देंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।